राम राम आप सभी को। I hope आप सभी स्वस्थ मस्त तंदुरुस्त हैं और जो अपना बैच चल रहा है इसको आप एंजॉय कर रहे होंगे। मैं आपको सभी को पता है क्या कि आपके लिए SSC CGL के अभी प्री के क्वेश्चंस लेकर के आ रहा हूँ। SSC CGL इनकी शिफ्ट से लेकर के आ रहा हूँ। आज अपन 2021 3 मार्च को जो पेपर हुआ था, ठीक है, इसकी थर्ड शिफ्ट करने वाले हैं, ठीक है, ये अपन करने वाले हैं आज। और देखना तुम खुद की कैसा पेपर आया था। पहला क्वेश्चन ये है, ठीक है, इसको वैल्यू पुटिंग से करोगे तो इजी रहेगा, मैं इसको वैल्यू पुटिंग से करता हूँ, ठीक है। आपको क्या रखा है, A plus B minus C plus D का whole square minus bracket A minus B plus C minus D का होल स्क्वायर दे रखा है। अब ध्यान से समझना, मैं यहाँ पे ए बी सी डी, मैं ए को कितना पुट कर सकता हूँ, वन पुट कर सकता हूँ, बी को कितना कर सकता हूँ, टू कर सकता हूँ, सी को कितना कर सकता हूँ, थ्री कर सकता हूँ, और डी कितना कर सकता हूँ, चार कर सकता हूँ। मैं मेरे हिसाब से कुछ भी कर सकता हूँ, तो मैंने करा। बस हमेशा ध्यान रखना इरेशनल ना बने कभी भी, ठीक है। अगर मैं इसमें पुट करता हूँ तो ये तुम बोलोगे ये क्या एक, ये हो गया तुम्हारा दो माइनस तीन प्लस चार का होल स्क्वायर प्लस चार का होल स्क्वायर। तो तुम बोलोगे इधर कितना बन रहा है तुम्हारा प्लस का एक, और इधर कितना बन रहा है तुम्हारा, कितना बन रहा है तुम्हारा तीन चार, तो ये कितना बन गया चार का स्क्वायर। तो यहाँ से ये कितना आ गया तुम्हारा सोलह आ गया, माइनस इधर देखूं मैं एक माइनस दो प्लस तीन माइनस चार, ठीक है। तो माइनस छः में से तुम क्या करोगे, प्लस का चार माइनस करोगे तो कितना आएगा, तुम बोलोगे माइनस का दो, और माइनस के दो का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, तुम बोलोगे चार। तो सोलह माइनस चार करा तो मैंने कितना आया बारह। अब इन ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन तुम्हारा क्या बना दे, बारह बना दे, वो क्या होगा आंसर। मैं बिना टाइम वेस्ट करे इसके अंदर पुट कर रहा हूँ। ए की वैल्यू कितनी है, वन है, ठीक है। बी की वैल्यू कितनी है तुम्हारी, तुम बोलोगे दो है। डी की वैल्यू कितनी है तुम्हारी, चार है। तुम बोलोगे सी की वैल्यू कितनी है तुम्हारी, तीन है। तो ये कितना हो गया, तुम बोलोगे एक, दो प्लस एक करोगे कितना आएगा तीन, तीन को चार से इंटू करोगे तो कितना आ जाएगा बारह। तो ऑप्शन बी क्या है तुम्हारा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। समझ में आया? आगे बढ़ो दूसरे क्वेश्चन को। ये तुम्हें दिख नहीं रहा होगा, मैं क्वेश्चन लिख देता हूं एक बार के लिए तुम्हारे लिए, ठीक है, दिक्कत मत लेना। ये बोल रहा है the C S A, the C S A of a hemisphere, hemisphere with radius, with radius कितनी रेडियस, सात सेंटीमीटर। एक चीज बताना, मैंने तुम्हें कल ही बताया था क्या कि सर्किल का एरिया क्या होता है, एक सर्किल का एरिया क्या होता है जब रेडियस सात सेंटीमीटर हो तो। तुम बोलोगे मैंने तुम्हें कल ही बताया था कि एरिया कितना होगा, आप बोलोगे 154 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये होगा। हेमिस्फीयर का फॉर्मूला क्या होता है सीएसए का, कोई हेमिस्फीयर है उसका सीएसए का फॉर्मूला क्या होता है, तुम बोलोगे टू पाई आर स्क्वायर. अब इस पाई आर स्क्वायर की वैल्यू तुम्हारे को कितनी दे रखी है, स्क्वायर।
इस पाई आर स्क्वायर की वैल्यू की तुम्हें मैंने तो ऑलरेडी बता रहा कि कितनी है, 154 है। अगर रेडियस कितनी है 7, तो सर्किल का एरिया कितना होता है, 154 होता है। तो मेरे को क्या करना है, इसमें 2 से तो मल्टीप्लाई करना है। तो 154 को अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये कितना आएगा, 308 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या है इसका आंसर। आगे बढ़ो, बहुत सारे बच्चों को मेरे को पता समझ में नहीं आएगा, इससे पहले वाला जो शिफ्ट थी उसको देखोगे तभी समझ में आएगा। The area of 5 consecutive even number is m, ठीक है। If the next 5 even numbers are also included, the average of 10 numbers will be. बहुत इजी क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। क्या बोलना चाहता हूँ देखो, मैंने मान लिया कि पहला कॉन्जिक्यूटिव 2 है, पहला इवन नंबर 2 है, तो आप बोलोगे दूसरा 4 होगा, तीसरा 6 होगा, फिर ये 8 होगा, फिर ये 10 होगा। 5 कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर ये हो गए, तो इनका एवरेज कितना होगा, आप बोलोगे बीच का नंबर होता है, तो ये कितना हो गया एवरेज एम कितना हो गया आपका 6 हो गया। कोई प्रॉब्लम? आप बोलोगे बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने बोला इसके पांच, इसके बाद के 5 नंबर भी मैं इसमें क्या करूँ, इवन नंबर्स ऐड करूँ इस सीरीज में, तो आप बोलोगे कौन से होंगे, 12, 14, 16, आगे कितना आएगा आप बोलोगे 18 और 20। अब एक चीज़ बताओ, इस सीरीज का 2 से लेकर 20 तक का इसका एवरेज कितना होगा, आप बोलोगे कितना होगा, 11 होगा। तो अब एवरेज कितना आ रहा है इसका, इसके बीच में क्या आएगा, 10 और 12 के बीच में 11, तो एवरेज यही होगा। तो मैं देखा जाए तो पहले कोई चीज़ कितनी थी 6, बढ़ करके कितना हो गया एवरेज अब 5। तो मैंने माना अगर एवरेज, एवरेज पहले कितना था एम, 6 को क्या मान रहा हूँ एम था, तो एम में कितना बढ़ा आप बोलोगे 6, तो एम प्लस 5 क्या हो गया तुम्हारा आंसर। आगे बढ़ो, अभी क्वेश्चन देखो ध्यान से समझना, ठीक है। एक मिनट में देख लेता हूँ आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। अभी दिख रहा होगा आप लोगों को ये क्वेश्चन, ढंग से पढ़ लो आराम से। क्या बोल रहा है, from the following table how many patients were in the age group of 40 to 60, ठीक है। 40 टू 60 यही होगा, less than 40, less than 50, less than 60, ठीक है। हाउ मेनी पेशेंट्स, तो अगर मैं ध्यान से देखूं लेस देन 40 कितना है, 29 है, लेस देन 50 कितना है, 35 है। तो इन दोनों के बीच में जो पेशेंट्स रहे होंगे कितने रहे होंगे, 6। इन दोनों के बीच में पेशेंट्स कितने रहे होंगे, 10। तो 6 प्लस 10 कितना हो गया, 16। आंसर क्या है तुम्हारा, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ो, इस तरीके से पेपर में सॉल्व करना होता है, ठीक है। ये तुम्हें दिख नहीं रहा होगा, मेरे को पता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देख लेना। क्या है, इन अ सर्किल, क्या है, in a circle with radius, with radius 5 centimetre a chord, a chord is at a distance of 3 centimetre, ठीक है, from the centre, from the centre, okay, ठीक है भाई। The length of the chord, the length of the chord, okay. अभी क्वेश्चन देख लो क्या बोल रहा है। In a circle with radius 5 centimetre a chord is कितना, a chord is at a distance of, a लिखा है मैंने ये, देखो दोबारा पढ़ते हैं। In a circle with radius 5 centimetre a chord is at a distance of 3 centimetre, ठीक है, from the centre, the length of the chord. ध्यान से समझना, बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन के लिए पेन नहीं उठाना होता कभी भी, हमेशा ध्यान रखना लाइफ में। ये सर्किल है, ये कोड है, जो तुम्हारा सेंटर है इससे कितनी दूरी है, कोड कितनी दूरी पे है, 3 सेंटीमीटर की दूरी पे है, और रेडियस कितनी दे रखी है तुम्हारे को, 5 दे रखी है। तो तुम्हें पता है ये कितना होता है, 90 डिग्री होता है। तो ये कितना हो जाएगा, तुम बोलोगे 4, और ये भी कितना हो जाएगा 4, तो लेंथ कितनी होगी इसकी, 8। ऐसे क्वेश्चंस के लिए पेन नहीं उठाना होता भाई। देखो ये क्वेश्चन दिख रहा है क्या, ये बोल रहा है question, two racers run at a speed of hundred minute, 100 metre per minute and 120 metre per minute respectively. If the second racer takes 10 minute less than the first to complete the run, then how long is the race? समझ में आया क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अब देखो ध्यान से समझना, क्वेश्चन तुमने देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा, अब ध्यान से समझना। दो बंदे हैं, दोनों की स्पीड जो देखूँ, एक तो भागता है 100 की स्पीड से, एक भागता है भाई 120 मीटर पर मिनट की स्पीड से, ठीक है, समझ में आता है इतनी चीज़। <coughs> जो सेकंड बंदा है, ये ए हो गया सपोज करो, ये बी हो गया। जो सेकंड बंदा है वो क्या कर रहा है, पूरी रेस को कंप्लीट ए से 10 मिनट पहले ही कर देता है। तो पूछ रहा है कि रेस जो है वो कितने मीटर की है, कितनी, हाँ कितने मीटर की है। देखो ध्यान से समझना मेरे दोस्त, अब क्वेश्चन को क्या बोलना चाहता हूँ, हमेशा ध्यान रखना। अपन क्या करते हैं, जब डिस्टेंस सेम हो, जब क्या हो डिस्टेंस कांस्टेंट हो, सेम हो, तो हमेशा याद रखना जो स्पीड का रेशो होगा, अगर स्पीड का रेशो कितना है ए टू बी है, तो टाइम का रेशो क्या होता है इसका, just reciprocal B to A होता है। यहाँ पे तुमको स्पीड का रेशो दे रखा है, अगर मैं काटूं तो तुम बोलोगे कितना हो गया, 5 से 6 हो गया, ठीक है। तो तुम बोलोगे टाइम का जो रेशो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 6 से 5 हो जाएगा। और ये बोल रहा है कि जो बी है उसने 10 मिनट पहले क्या कर दी, रेस को कंप्लीट कर दी। यहाँ देखो तो तुम बोलोगे एक यूनिट है, एक यूनिट पहले करिए बी ने कंप्लीट, तो इस एक यूनिट की वैल्यू तो 10 दे रखी है तुमको, तो मतलब बी ने कितना टाइम लिया होगा टोटल, 50 मिनट लिए होंगे भागने में, पूरी रेस को कंप्लीट करने में, और ए ने कितना लिया होगा, 60 मिनट लिए होंगे। अब तुमको पता है कि तुम्हारे पास ये 60 मिनट है, तुम्हारे पास दोनों की स्पीड है, तो रेस भी तो निकाल सकते हो कितने की होगी, 120 इंटू 50 करूंगा तो कितना आएगा, 6000 मीटर आएगा कि नहीं आएगा। तो मतलब रेस कितने किलोमीटर की थी, 6 किलोमीटर की। ये इसका आंसर है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है ये, in the given figure A P bisects angle B A C, if A B is equals to कितना है आपका, 4 सेंटीमीटर है, ए सी कितना है आपका, 6 सेंटीमीटर है, बी पी तुम्हारा 3 सेंटीमीटर है, the length of C P, भाई इससे इजी क्वेश्चन मेरे को लगता नहीं कि पेपर में कोई दे सकता है। ये तुम्हारा ए बी जो है कितना दे रखा है तुमको, 4 दे रखा है, ठीक है, और तुम्हारा ए सी जो है मेरे भाई, ए सी ये तुमको कितना दे रखा है, 6 दे रखा है, ठीक है। मैं इधर से इधर समझाता हूँ एक बार, रुको आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ध्यान से समझना।
यार ट्रायंगल बना ही नहीं, मैं देखा ट्रायंगल बन जाएगा, बोर्ड थोड़ा धीरे हो गया आज, ऐसे तो बहुत तेज भागता है ये। ये जो एंगल है इसको बोला अपन ने ए, इसको बोला बी, इसको बोला सी। इस एंगल का जो बाइसेक्टर है वो कितना है, पी है तुम्हारा। समझ में आ गया, समझ में आ गया। ये तुमको दे रखा है चार, ये कितना दे रखा है छः, ये तुमको दे रखा है तीन, तुमसे पूछ रहा है इसकी लेंथ क्या होगी। भाई इससे इजी क्वेश्चन दे सकता है पेपर में कुछ। तो तुम बोलोगे क्या कि ये जो बीपी है, बीपी से पीसी का जो रेशो होता है वो किस रेशो में होता है, जिस रेशो में ये और ये साइड होती है। तो अगर ये देखा जाए तो ये कितना है दो, ये कितना है तीन, दो इस टू तीन के रेशो में, दो इस टू तीन के रेशो में, तो दो की वैल्यू कितनी, तीन दे रखी है, तो यहाँ पे तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो तुम बोलोगे कितनी हो जाएगी, तीन इंटू वन पॉइंट फाइव, तो कितना हो जाएगा तुम्हारा फोर पॉइंट फाइव आ जाएगी। तो पीसी की वैल्यू कितनी आ गई तुम्हारी फोर पॉइंट फाइव, कितनी आ गई पीसी की वैल्यू कितनी आ गई फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। कोई प्रॉब्लम किसी को, कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। <coughs> अब देखो इसको, ये क्वेश्चन देखो, दिख रहा है क्या, दिख रहा है तुम लोगों को, ठीक है। क्वेश्चन देखो आराम से, ये बोल रहा है कि ये क्या है तुम्हारा राइट एंगल ट्रायंगल है पी क्यू आर, ठीक है। तुमको पी क्यू की वैल्यू आठ दे रखी है, इसकी सत्रह दे रखी है। कॉट थीटा पूछा है तुमसे, तो तुम बोलोगे ये कितना होगा तुम्हारा पंद्रह होगा, होगा कि नहीं होगा पंद्रह। कॉट थीटा पूछा है तो कॉट थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तुम बोलोगे बेस अपॉन परपेंडिकुलर, बेस कितना हो गया तुम्हारा आर, ये, ये एंगल से पूछा है तो तुम बोलोगे पंद्रह हो गया, परपेंडिकुलर कितना हो गया आठ हो गया। कोई क्वेश्चन था ये? आगे बढ़ो। ये वो क्वेश्चन है जिसके लिए आपको कभी पेन नहीं उठाना है। क्या बोल रहा है question, in triangle A B C if A B equals to A C then, और क्या बोल रहा है एंगल बी ए सी कितना है आपका चालीस डिग्री है, then the measure of angle B. भाई इससे इजी क्वेश्चन दे सकता है क्या पेपर? भाई इससे इजी कुछ नहीं हो सकता, और इससे इजी पेपर में क्वेश्चन आ भी नहीं सकता। एक ट्राइंगल है आपका ए बी सी, ठीक है, जिसके अंदर आपकी जो ए बी है, ये ए बी है, ये ए सी है, अगर ये इक्वल है तो क्या हो गया आइसोसेलेस ट्राइंगल हो गया। और ये वाला एंगल चालीस डिग्री है, ये वाला एंगल जो है चालीस डिग्री है, तो भाई ये एंगल और ये वाला एंगल जो होगा वो क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। तो एक सौ अस्सी में से चालीस गया तो कितना बचा, एक सौ चालीस बचा। एक सौ चालीस का हाफ करोगे तो एंगल बी कितना आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा, और एंगल सी भी कितना होगा, सत्तर होगा। आगे बढ़ो, इसके लिए पेन नहीं उठाना था। ये देखो क्वेश्चन कितना ईजी है। A dealer sold six swinging machine for sixty three thousand with a profit of five percent. For how much should he sell eight machines if he intend to earn fifteen percent profit? पढ़ लो एक बार इस क्वेश्चन को, पढ़ लिया होगा I hope आपने। अब ध्यान से समझना क्या बोल रहा है। छह स्विंगिंग मशीन जो है <coughs> सिक्सटी थ्री थाउजेंड में उसने सोल्ड करी, बेच दी, प्रॉफिट कितना हुआ उसको एक सौ पाँच परसेंट का हुआ।
तो सीपी आ जाएगा ऐसे, एक के सीपी के लिए छह से डिवाइड कर दोगे। फिर बोल रहा है उसको कितनी बेचनी है, आठ मशीन बेचनी है, कितने परसेंट प्रॉफिट पे बेचनी है, यहाँ पे क्या बोल रहा है पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे बेचनी है, तो पंद्रह अपॉन सौ हो गया। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए। अगर मैं इधर देखूं तो ये सात से काटूंगा नौ आएगा, सात से काटूंगा पंद्रह आएगा। अगर मैं इधर देखूं तो ये कितना आएगा तीन आएगा और ये कितना आएगा पाँच आएगा। इस पाँच से इसको उड़ाऊंगा तो कितना आएगा तेईस आएगा, ठीक है। इससे इसको उड़ाऊंगा कितना आएगा दो आएगा। इस दो से इसको काटूंगा तो कितना आएगा चार आएगा। इस तेईस को चार से मल्टीप्लाई करूंगा नाइन्टी टू आएगा और नाइन्टी टू सिर्फ इसी एक क्वेश्चन में, ऑप्शन में, ऑप्शन फोर्थ। आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है, चलो मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ क्या हुआ था। मेरी जो मेमोरी है वो फुल हो गई थी, ठीक है, फ़ोन की, तो फ़ोन से शूट करता हूँ मैं, तो मैंने ये देखो आगे तक सब कुछ शूट कर लिया था। ये देखो, अच्छा इसमें मैंने मिटाया नहीं, देखो ये देखो ये शूट करा हुआ है, शूट कर लिया था। फिर मैंने जा कर के देखा वहाँ पे तो पता लगा कि मेरे साथ मेरा मोए मोए हो गया, <coughs> मोए मोए हो गया मेरा, मोए मोए। यहाँ तक पढ़ लिया था। अपन इस क्वेश्चन को देखो, ठीक है, क्या बोल रहा है, दो नंबर है, two numbers are in ratio five is to seven, if the first number is twenty then second number is, भाई अगर ये पाँच जो है इसकी वैल्यू कितनी है बीस है, कितनी है चार गुना है, तो सेकंड नंबर कितना है सात है, तो इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी चार गुना, तो ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस। ऑप्शन ए क्या है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ो, a person marked his good at a price that would give him forty percent profit, He decided, he declared a sale and allowed twenty percent discount on the marked price. What is the profit percent of the person in whole transition? भाई बहुत ध्यान से समझना क्या बोलना चाहता हूँ क्वेश्चन। ये तुम्हारा सीपी है, ये तुम्हारा एमपी है और ये तुम्हारा एसपी होगा। सीपी अगर सौ है तो इससे चालीस परसेंट प्रॉफिट, इससे चालीस परसेंट ऊपर मार्कअप करा है उसने, तो ये कितना करा होगा एक सौ चालीस, और इस पे उसने क्या करा बीस परसेंट का क्या दिया है डिस्काउंट दिया है, तो मतलब बेचा कितने में होगा अस्सी परसेंट पे, इसके, इसके अस्सी परसेंट पे, और इसका अस्सी परसेंट कितना होगा तुम बोलोगे एक सौ बारह होगा, तो प्रॉफिट कितना हो गया ओवरऑल उसको बारह परसेंट का हो गया। ऑप्शन फोर्थ। आगे बढ़ो, ठीक है, how many employees have their salaries more than four times <coughs> their other income. ये जो इनकी अदर इनकम है ना, देखो कौन सी, ये, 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 इन तीनों को मैं जोड़ूं, या फिर तुम बोलोगे ये सैलरी दे रखी है तुमको, ये टोटल इनकम दे रखी है, इनका डिफरेंस जो भी आएगा वो क्या होगी, इनकी अदर इनकम होगी। जो अदर इनकम जैसे सपोज करो एक्स है, इसको मैं चार से मल्टीप्लाई करूं तो यहां पर समझो कितना आया फोर एक्स आया। तो ये पूछ रहा है कि ऐसे कितने एम्प्लॉयज है उनकी अदर इनकम, मतलब ये फोर एक्स जो है, ठीक है, इससे ज्यादा है क्या सैलरीज, ठीक है। अगर अब मैं देखूं पच्चीस हजार का और इसका डिफरेंस देखूं तो तुम बोलोगे कितना आया सिक्सटी सेवन थाउजेंड आया। इसको मैं चार से मल्टीप्लाई करूंगा, चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो तुम बोलोगे कितना आएगा, तुम बोलोगे अट्ठाईस और ये तीस और ये जीरो जीरो, ठीक है। अगर मैं सैलरी को देखूं How many employees have their salary more than their other incomes? Four times. Other income कितनी थी इसकी, इसका मैंने फोर टाइम्स करा तो कितना आया तुम्हारा तीस हजार आठ सौ आया, ठीक है। क्या इस तीस हजार आठ सौ से इसकी सैलरी ज्यादा है ई की? तो तुम बोलोगे नहीं, नहीं है। अगर अब मैं इसको देखूं डी को, इस, इसकी सैलरी कितनी है इकतीस हजार और टोटल कितनी है, तुम बोलोगे कितनी है चालीस हजार। तो ये कितना है, तुम बोलोगे नौ हजार। नौ हजार को मैं चार, चार से मल्टीप्लाई करूंगा कितना आएगा छत्तीस हजार। तो छत्तीस हजार और इसकी सैलरी का अगर मैं देखूं तो सैलरी कितनी है इकतीस हजार और ये कितना आ रहा है तुम्हारा छत्तीस हजार। इससे ज़्यादा है क्या? तुम बोलोगे नहीं, तो ये भी नहीं है, ठीक है। अगर मैं सी की बात करूं और इसकी बात करूं तो तुम बोलोगे कितना है ये, तुम बोलोगे दस हज़ार। दस हज़ार को चार से इंटू करूंगा तो कितना आएगा चालीस हज़ार आएगा। कितना आएगा चालीस हज़ार। और इसकी सैलरी देखो तो कितनी है बयालीस हज़ार है, तो ये क्या है ज़्यादा है। तो एक तो ये हो गया आपका। अगर मैं इसकी बात करूं बी की तो ये कितना फिफ्टी नाइन थाउजेंड है टोटल सैलरी और ये कितनी है फोर्टी एट फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पे कितना हो रहा है दस हज़ार पाँच सौ। दस हज़ार पाँच सौ को अगर मैं चार से मल्टीप्लाई करूँ तो ये कितना आएगा तुम्हारा बयालीस हज़ार। तो इस बयालीस हज़ार से ज़्यादा है इसकी सैलरी नहीं है, तो तुम बोलोगे बिल्कुल ज़्यादा है। अगर मैं इसको और इसको देखूं तो तुम बोलोगे कितना है चौदह हज़ार। चौदह हज़ार इंटू चार करूंगा तो कितना आएगा फिफ्टी सिक्स हज़ार। इस फिफ्टी सिक्स हज़ार से क्या ज़्यादा है क्या इसकी सैलरी? तुम बोलोगे नहीं कम है। तो सिर्फ मेरे दो ही क्या है ऐसे एम्प्लॉय है जिनकी जो है सैलरी उनकी अदर इनकम के चार टाइम से ज़्यादा है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ो, ये देखो मैंने सॉल्व करा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ ना तुमसे, मेरा मोए मोए हो गया आज। मेरे को लग ही रहा था कि यार एक बार चेक कर लूँ, लेकिन मैंने चेक करा नहीं। मैं देखा अरे यार इतना सही तो हो जाएगा शूट। देखो अब ध्यान से समझा। The simple <coughs> sorry the simple interest on a certain sum at the end of three years at five percent per annum is कितना है, मतलब जो ऐसा ही है मेरा भाई वो कितना दे रखा है तुमको बारह सौ दे रखा है, टाइम कितना दे रखा है तीन दे रखा है, और रेट कितनी दे रखी है तुमको पाँच परसेंट दे रखी है। और तुमसे क्या बोल रहा था compound interest on the same sum for the same period at the same rate, मतलब तुम्हारा टाइम कितना है तीन है, रेट कितनी है तुम्हारी पाँच परसेंट है। अगर यहाँ पे प्रिंसिपल पी था तो इसके अंदर भी क्या है प्रिंसिपल पी है। तो देखो ध्यान से समझना इस ऐसे क्वेश्चंस को क्या करते हैं। तुम्हारा ये जो है बारह तीन महीने के लिए, तीन महीने, तीन साल के लिए कितना है बारह सौ है, तो एक साल के लिए कितना रहा होगा सिंपल इंटरेस्ट चार सौ, ये भी कितना रहा होगा चार सौ, और ये भी कितना रहा होगा चार सौ। मेरे को सी आई निकालना है सिर्फ, तो इसका पाँच परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा बीस, इसका पाँच परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा बीस, इसका पाँच परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा बीस, इसका पाँच परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा एक। तो ये कितना हो गया बारह सौ, बारह सौ साठ और बारह सौ इकसठ हो गया। तो सी आई कितना आ गया तुम्हारा बारह सौ इकसठ आ गया। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आ गया आंसर, खत्म। देखो ये क्वेश्चन भी ऑलरेडी करा हुआ है, ठीक है, मैं बोल तो रहा हूँ तुम्हारे भाई का मोहे में है बढ़िया वाला, ठीक है। देखो अब ध्यान से देख लो, दिख रहा है क्या तुम्हें?
देख लो आराम से। What should replace star in the number nine four star two three five seven so the number is divisible by eleven. बहुत ईजी क्वेश्चन है। क्या है देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ये जो पूरा नंबर है इस स्टार की जगह क्या पुट करूं कि ये पूरा का पूरा नंबर क्या हो, डिवाइड हो जाए किससे, ग्यारह से। ठीक है, ध्यान से समझना। नंबर लिखा मैंने नाइन फोर एक्स लिख लिया मैंने इसको टू थ्री फाइव सेवन। ध्यान से समझना मेरी बात, इलेवन की डिविजिबिलिटी कैसे करते हैं। इसको छोड़ो फोर्थ को, नाइन को पकड़ो, फोर्थ को छोड़ो, इसको पकड़ो, फिर टू को छोड़ो, थ्री को पकड़ो, इसको छोड़ो, फाइव को, इसको पकड़ो और इनको ऐड करो। Nine plus x plus three twelve plus x, ये कितना हो गया, सॉरी नाइन गलत कर दिया क्या अपन ने, टेन, हाँ नाइनटीन आ गया ना, तो ये कितना हो गया, नाइनटीन प्लस एक्स आ गया। फिर क्या करना है, इसको जोड़ो, फोर्थ को पकड़ो, एक्स को छोड़ो, टू को पकड़ो, कितना हो गया छः, थ्री को छोड़ो, फाइव को ऐड करो, कितना हो गया ग्यारह। इसको बराबर में रखना होता है तो जीरो बनाना होता है आपको, या फिर ग्यारह बनाना होता है, ग्यारह बनाना होता है। तो देखो ध्यान से समझना, मैंने एक गलती कर दी यहाँ पे, उस चीज़ को, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। यहाँ पे माइनस करते हैं, क्या करते हैं, एक को क्या करते हैं, इनको प्लस करा, ठीक है, और इसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो कितना गया ग्यारह। माइनस करूंगा तो तुम बोलोगे क्या बन गया, eight plus x equals to, अब तुम बताओ ग्यारह बनाना होगा तुम्हें या जीरो बनाना होगा, तो तुम बोलोगे यार मेरे लिए क्या बनाना ईजी रहेगा, ग्यारह। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तुम बोलोगे तीन आ जाएगी, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई तीन। तो एक्स की वैल्यू पूछी थी तो कितनी आ गई तीन। आगे बढ़ो, देखो इस क्वेश्चन को दिख रहा है क्या, इफ द डिफरेंस बिटवीन, हाँ दिख रहा होगा तुम्हें, if the difference between, if the difference between 62% and 80% of a number is ninety-eight, 198, then the difference between 92% and 56% of the same number, suppose करो कोई नंबर है x, समझ में आया, मैंने मान लिया इस x को 1000, कोई प्रॉब्लम है, तुम बोलोगे नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बोल रहा है इस 1000 के 62% और 80% का जो डिफरेंस है वो कितना है, 198 है। वैसे तो मेरे को ये मानने की भी जरूरत नहीं है, मेरे को डायरेक्ट इतना दिमाग में होना चाहिए कि कोई नंबर है उसका 62 और 80% का जो डिफरेंस है तो वो कितना है, 198 है। मतलब मेरे को इनडायरेक्टली 18% की वैल्यू कितनी दे रखी है, तुम बोलोगे 198 दे रखी है, और 1% या फिर 100% की वैल्यू जो मेरी आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, 1100 आ जाएगी। ठीक है, 100% की वैल्यू कितनी आ गई मेरी 1100। कोई प्रॉब्लम? अब बोल रहा है इस 1100 का 92% और 56% का डिफरेंस क्या होगा, 92 और 56 का डिफरेंस कितना होगा, तुम बोलोगे अब इसको इस तरीके से निकालने लग जाएंगे कई लोग, कई बार इस तरीके से निकालने लग जाते हैं। हमेशा क्या करना होता है, इसमें 4 ऐड करना होता है। ठीक है, कितना बना 60, 60 में 30 जोड़ोगे प्लस 2 जोड़ोगे 32, तो ये कितना आ गया 36 आ गया। तो मेरे से क्या पूछिए 1100 के 36% की वैल्यू, तो 36 36 इसी तरीके से जोड़ोगे तो ये कितना आ गया समझ में आ गया? आगे बढ़ो। अब देखो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है यार ये, सच में बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ईजी बोल सकते हो, बहुत प्यारा है, ठीक है। एक मिनट में सर्किल बना लो फिर समझाऊँगा तुम्हें, प्लीज बन जाना। बन गया। बोल रहा है in the given figure A P and B P are क्या है, tangent to a circle with centre O. If angle A B P, A P B, ये जो एंगल है ये वाला, ठीक है, एंगल ए पी बी कितना है, बासठ degree, then the measure of angle A Q B, ये एंगल निकालना है तुमको, ठीक है। एक बार क्वेश्चन पढ़ लो। अब देखो ध्यान से समझना, ये टेंजेंट है और ये टेंजेंट है, ठीक है, ये सर्किल है, ठीक है, पॉइंट है, सॉरी पॉइंट वो है, सेंटर है, ये क्या है तुम्हारा ओ, ये सेंटर है। ध्यान से समझना, ये एंगल तुमको कितना दे रखा है, बासठ डिग्री दे रखा है। हमेशा याद रखना जो टेंजेंट और रेडियस के बीच में सर चाहे वो जो एंगल बनता है वो कितने डिग्री का बनता है, नब्बे डिग्री का बनता है। तो ये भी नब्बे, ये भी नब्बे, ये बासठ, तो ये कितना हो जाएगा, तुम बोलोगे कितना हो गया, वन वन एट हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम? तुम बोलोगे नहीं। तो तुमसे क्या पूछ रहा है, ये पूछ रहा है, तो ये एंगल कितने डिग्री का होगा, फिफ्टी नाइन डिग्री का होगा। कितने डिग्री का होगा, फिफ्टी नाइन। अब बहुत सारे बालक होंगे जिनको समझ में नहीं आएगा, वो बोल रहे होंगे ये कैसे हो गया। हमेशा ध्यान रखना है क्या कि ये एक सर्किल है, ठीक है, ये सर्किल है, ये सेंटर है सर्किल का। एक सेम, सेम आर्क से, ये तुम्हारी ए, ए हो गई, ये बी हो गई, सेम आर्क ए बी से यहाँ पे कोई एंगल कितना बन रहा है, अगर थीटा बन रहा है तो सेंटर पे जो एंगल जो बनता है वो क्या बनता है, इस थीटा का डबल बनता है। तो ये कितना हो जाएगा, टू थीटा हो जाएगा। तो यही तो करा मैंने, देखो इस आर्क से, ये जो आर्क है, इस आर्क से सेंटर पे एंगल कितना बन रहा है, वन एटी, वन एटीन। तो यहाँ से इसी सेम आर्क से सरकमफेरेंस पे जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, इस वन एटीन का हाफ बनेगा। आगे बढ़ो, ज़्यादा नहीं समझाते। अब इस क्वेश्चन को देखो, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों से होगा ही नहीं, ठीक है, और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तुमसे <coughs> क्या दे रखा है ध्यान से समझो। तुम ऑप्शन इसको तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, वैसे अगर पढ़ो तो भी ठीक है, नहीं पढ़ो तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। देखो तुम्हें पता होना चाहिए क्या, यार दिख कैसे नहीं रहा, तुम्हें पता होना चाहिए क्या कि A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है। तुम बोलोगे ए माइनस बी, फिर क्या होगा, तुम बोलोगे A square plus B square plus A B होता है, ये होता है। देखूँ यही होगा, तुम बोलोगे बिल्कुल ये होगा। ये तुमको दे रखा है A minus B, A square minus B square, भाई यहाँ तो प्लस है, यहाँ भी प्लस है, तो ये ऑप्शन तो ऐसे ही कट गया, ठीक है। अगर इस ऑप्शन की बात करूँ तो भाई यहाँ पे माइनस टू ए बी दे रखा है, मैं, मैं मतलब माइनस टू बी स्क्वायर दे रखा है, तुम्हें जब पता है इस ब्रैकेट के अंदर तो प्लस प्लस ही आना है, तो ये भी कट गया, ठीक है। अब इस ऑप्शन को और इस ऑप्शन को देखना है। <coughs> ठीक है, क्योंकि यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस है और यहाँ भी प्लस है। ठीक है, अब ध्यान से क्या देखना है कि तुम्हारे पास क्या है, three A minus root two B है, मतलब ये तुम्हारा ए है पूरा, ये क्या है तुम्हारा बी है, तो अंदर क्या होगा ए स्क्वायर, मतलब थ्री ए का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा नाइन ए स्क्वायर आएगा, फिर इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, तुम बोलोगे टू बी स्क्वायर आएगा। ठीक है, फिर प्लस, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो तुम बोलोगे कितना आएगा थ्री रूट टू बी आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, मैंने तुम्हें ऑप्शन काटना भी सिखाया, मैंने तुम्हें क्या सिखाया, डायरेक्ट भी तुम निकाल सकते थे, अगर तुम्हें दिख रहा है साफ साफ ये तुम्हारा ए है, ये तुम्हारा बी है, तो ए माइनस बी का अंदर क्या होगा A square plus B square plus A B होगा, तो वो लगाते डायरेक्ट आंसर निकल जाता। अब देखो इस क्वेश्चन को, भाई ये क्या इजी क्वेश्चन दिए हैं भाई, यही पेपर है 2021 का, देख लो जो लोग बोल रहे थे। ठीक है, देखो अब ध्यान से, ध्यान से समझना क्या बोल रहा है, tan thirty degree plus tan sixty degree upon cos thirty degree. हो सकता है नहीं हो सकता ये क्वेश्चन तुमसे खुद ही कर लोगे, तुम बोलोगे भाई क्या one upon root three plus root three upon में कितना आएगा, तुम बोलोगे रूट थ्री अपॉन टू आएगा, ये होता है ना, ये हो गया, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तीन प्लस एक चार, चार रूट थ्री अपॉन में कितना है रूट थ्री, तो रूट थ्री यहाँ जाएगा और ये दो कहाँ जाएगा ऊपर, तो ये बन गया आठ, तो ये कितना गया आठ अपॉन तीन, ऑप्शन नंबर बी हटाओ। ये क्वेश्चन देखो, कल भी करवाया था मैंने ये क्वेश्चन। ठीक है, अब ध्यान से मैं देखूं, वैसे तो थीटा भी पुट कर सकते हैं लेकिन नहीं करना मेरे को, मैंने तुमको क्या सिखाया था, क्या करना है तुमको साइन में कन्वर्ट कर दो पूरे को, तो two sine theta minus eight ये कितना आएगा one minus sine square theta, ठीक है, plus five equals to zero. ठीक है, अब डायरेक्ट स्टेप खाना है, ये कितना है माइनस का एट बन रहा है, अंदर जाएगा प्लस का साइन बन जाएगा, तो eight sine square theta plus two sine theta और कितना आएगा माइनस का थ्री इक्वल्स टू जीरो हो गया। तो कितना बनाना है, चॉइस बनाना है, तो ये कितना हो गया eight sine square theta plus six sine theta minus four sine theta minus three equals to zero. अब आधे लोगों ने तो आंसर निकाल लिया होगा, जिसकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन अच्छी है उसने तो निकाल लिया होगा। बाकी यहाँ पे कितना है तुम बोलोगे दो कॉमन लोगे तो दो साइन थीटा कॉमन आया, अंदर कितना बचेगा four sine theta plus three बच गया, यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस वन आ जाएगा, तो यहाँ कितना बच गया four sine theta plus three बच गया। तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, तुम बोलोगे one by two, one by two का मतलब कितना होता है थर्टी डिग्री। तो tan sixty degree cos sixty degree का एडिशन मांग रहा है ये। टेन सिक्सटी डिग्री का मतलब होता है रूट थ्री और कॉस सिक्सटी डिग्री का मतलब होता है टू अपॉन रूट थ्री। ठीक है, ये कितना आ गया three, three plus two five, five root three upon में कितना आएगा थ्री। इस क्वेश्चन का आंसर। आगे बढ़ो, ये देखो क्वेश्चन, ठीक है, ये खुद से कर लोगे। क्या बोल रहा है ये table, what is the percentage of student who got twenty और मोर मार्क्स। इन सबको ऐड करो, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने आएंगे तुम्हारे, तुम बोलोगे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, तो ये हो गया, ठीक है। ये कितना हुआ, आठ, सोलह, अठारह, बाईस, बाईस, तीन, पच्चीस, पच्चीस और पंद्रह, चालीस, तो ये कितना बन गया तुम्हारा हंड्रेड, ठीक है, बन गया हंड्रेड। अब बोल रहा है क्या कि what is the percent of student who got twenty और मोर मार्क्स, ठीक है, ट्वेंटी गॉट ट्वेंटी और मोर मार्क्स, तो ये देखूं तो कितना हो रहा है चौदह, ठीक है, उन्नीस, छः और ये कितना हो गया तीन, तो ये हो गया नौ, और ये देखूं तो कितना हो गया तुम्हारा उन्नीस, अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस ये कितना हो गया चौदह, तो कितना हो गया बयालीस परसेंट। आगे बढ़ो, A can finish a work in twenty days and B can finish the same work in twenty-five days. They begin together, but B, but B left the work after five days. How many more days will A take to finish the remaining work? भाई दो बंदे हैं, एक तुम्हारा A है, वो किसी काम को बीस दिन में निपटा सकता है, B जो है उसी काम को पच्चीस दिन में निपटा सकता है। तो अगर मैं देखूँ टोटल यूनिट वर्क मान लेता हूँ सौ यूनिट, तो ये कितने दिन में निपटाएगा, पाँच में, ये कितने में निपटाएगा, चार में। इन दोनों ने क्या करा, काम करा कितने दिन तक, पांच दिन तक काम करा, मतलब नौ की एफिशिएंसी से पांच दिन काम करा, मतलब पैंतालीस काम तो इन्होंने निपटा दिया। सौ में से पैंतालीस निपटा दिया तो बचा कितना, तुम बोलोगे पचपन काम बचा। और ये काम किसने करा है, ए ने करा है, और कितने दिन में करा होगा ए ने, ग्यारह दिन में करा होगा। ऑप्शन फोर्थ। आगे बढ़ो। तो क्या बोल रहा है, the percentage of students studying in science and vocational subject, ठीक है, कर लोगे खुद से। Vocational subject the percentage of students, मतलब अच्छा ये सभी तुमको ऐड करना पड़ेगा ये पूरा एक बार के लिए तो, ठीक है। वोकेशनल और क्या पूछ रहा है, साइंस, इन दोनों का फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या आएगा, साइंस प्लस वोकेशनल अपन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आएगा, इनटू में हंड्रेड करोगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ो, ये तो खुद से निकाल ही लोगे, सिंप्लीफिकेशन का है। आगे बढ़ो, चलो ठीक है, यही क्वेश्चन थे। ये पेपर कब का था, मैंने तुमको बताई डेट क्या कि तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस, शिफ्ट थर्ड, ठीक है मेरा भाई। तो ये थी वीडियो, पेपर में तुम्हें सॉल्व करवा रहा हूँ, अप्रोच में तुम्हें सिखा रहा हूँ कि अप्रोच क्या लगानी है तुमको पेपर में, ठीक है, किस तरीके से अप्रोच लगानी है, तो उन पे वर्क करो तुम भी, ठीक है। मैं मेहनत इसीलिए कर रहा हूँ ताकि तुम्हें समझ में आए कि क्या सही अप्रोच है पेपर में क्वेश्चन को करने की, ठीक है। बहुत जल्द अपन अच्छे बैच लेकर के आएंगे तुम लिए, तुम्हारे लिए cgl के लिए लेकर के आएंगे, सिर्फ cgl को टारगेट करते हुए बहुत जल्दी लेकर के आऊँगा cgl को टारगेट करते हुए मैथ्स का पूरा बैच, जिसमें अर्थमेटिक और एडवांस पूरी तरीके से कंप्लीट करवाई जाएगी, ठीक है। अगर वीडियो देख रहे हो तो कमेंट ज़रूर करा करो, ठीक है, और शेयर ज़रूर करा करो। शेयर नहीं करो तो एटलीस्ट क्या करा करो, कमेंट करा करो, ठीक है, और लाइक कर दिया करो। तो यही थी वीडियो, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और रीजनिंग की क्लास भी लेते रहना।